अस्सलाम वालेकुम माय क्यूरियस फॉलोअर्स, उम्मीद करता हूं कि आप सब ठीक होंगे। हैप्पी न्यू ईयर 2025। आज से हम लेक्चर की एक नई सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं जो होगी Nano-Informatics पे। आज के लेक्चर में हम उसका ओवरव्यू आपसे शेयर करेंगे कि लेबोरेटरी में जो आप नैनो पार्टिकल सिंथेसाइज करते हैं उसका स्ट्रक्चर कैसे ड्रॉ किया जा सकता है bioinformatics के जरिए, फिर उसकी स्ट्रक्चर की कैरेक्टराइजेशन जो है वो डीएफटी के एनालिसिस कैसे उस पर हो सकते हैं और docking किस टूल से आप कर सकते हैं, और उससे बढ़कर Simulation के लिए सबसे बेस्ट टूल उसके लिए कौन सा है, आइए देखते हैं।
माय क्यूरियस स्टूडेंट्स, आज से हम एक लेक्चर की नई से स्टार्ट कर रहे हैं जो कि Nano-Informatics पे, जिसका नाम यहाँ पे आपके सामने वेरी क्लियरली मेंशन है और स्लोगन क्या है हमारे पास, a modern approach to nanotechnology research, यानी कि इन विट्रो से in-silico लेवल पे आप research कैसे लेके जा सकते हैं Nanotechnology की। आइए इसका थोड़ा सा ओवरव्यू और इसकी सिग्निफिकेंस देखते हैं। सिग्निफिकेंस तो बहुत क्लियर है इसकी, यानी कि nanoinformatics actually is a combination of किसका होता है, ये informatics यानी कि bioinformatics का और Nanotechnology का। और ये क्या हेल्प आउट करेगा हमारे लिए, ये हमारे पास डाटा को मैनेज करेगा, एनालाइज करेगा, इंटरप्रेट करेगा, कौन से डाटे को, जो कि नैनो पार्टिकल्स या नैनो मटेरियल से रिलेटेड डाटा होगा। और इसके सिग्निफिकेंस नीचे जरा आके देखिएगा, जो मैंने ऑलरेडी आपसे मेंशन किया था कि data management में ये यूज होगा और फिर नैनो पार्टिकल्स की जो प्रेडिक्टिव मॉडलिंग उसमें हम इसको यूज कर सकते हैं, न्यू नॉलेज की डिस्कवरी कर सकते हैं, और सबसे इंपॉर्टेंट थिंग is that कि रिस्क असेसमेंट और सेफ्टी को दे सकते हैं। और जब नैनो की बात हो और आने वाले 10 सालों की हम बात करें research की, तो सबसे इंपॉर्टेंट research में जो इसका रोल होगा वो Nano-Informatics का होगा, interdisciplinary कोलैबोरेशंस में और रिसोर्स की एफिशिएंसी में, जैसे कि कॉस्ट बढ़ रही है, कीमतें बढ़ रही हैं, लेकिन हमारे पास सर्च करने के लिए जो है वो चीजें कम हैं, तो जो चीजों की फिजिबिलिटी है उसमें भी हमें ये हेल्प आउट करेगा। आइए देखते हैं कि इसमें टोटल कितने स्टेप्स इन्वॉल्व हैं। इसमें टोटल 7 स्टेप इन्वॉल्व हैं और हम हर स्टेप के ऊपर आपकी एक लेक्चर जो है इसके ऊपर रिकॉर्ड करेंगे, तो इसलिए जुड़े रहिएगा इस सीरीज के साथ अगर आप Nano-Informatics के ऊपर जो है आने वाले 10 सालों की research करना चाह रहे हैं तो। ये फर्स्ट स्टेप में हम करेंगे डाटा कलेक्शन। डाटा कलेक्शन इसमें दो तरह की होगी। अगर तो आप Nano-Informatics पे काम करना चाह रहे हैं, इन विट्रो लैब से आगे लेके चलना चाह रहे हैं काम को, तो फिर हमें एफटीआर का डाटा चाहिए होगा, यानी कि नैनो पार्टिकल की कैरेक्टराइजेशंस के लिए हम एफटीआर एनालिसिस कराते हैं, तो वहां से उसका जो फंक्शनल ग्रुप्स के डाटा होगा वो हमें वहां पे रिक्वायर्ड होगा। तो ये डाटा कलेक्शन में फर्स्ट, फर्स्ट स्टेप तो हमारे पास ये आ जाता है। लेकिन अगर आपके पास जो है लैब का डाटा नहीं अवेलेबल, यानी कि आप लेबोरेटरी में काम नहीं करना चाह रहे, आप ऑलरेडी जो अवेलेबल नैनो पार्टिकल्स है जिनका डाटाबेस में डाटा अवेलेबल है, तो फिर हम यूज करेंगे ncbi डेटाबेस, जहां से तमाम के तमाम नैनो पार्टिकल्स का डाटा अवेलेबल है। तो यूं डाटा कलेक्शन में हमारे पास जो है दो तरीके से जो हम फर्स्ट लेक्चर के ऊपर आपसे शेयर करेंगे। अगर सेकंड स्टेप या सेकंड लेक्चर की बात करूं तो फिर हम देखेंगे nano particle design and optimization, जो सबसे इंपॉर्टेंट है, जो कि ट्रांजिशन है इन विट्रो से in-silico की, यानी कि हम एवोगाड्रो टूल को यूज करते हुए इसका एक खास स्ट्रक्चर कंस्ट्रक्ट करेंगे, केमिकल स्ट्रक्चर कंस्ट्रक्ट करेंगे, जिसको हम एक्ट एज ए लिगेंड करेंगे for different kind of the receptors, यानी कि आगे फर्दर ड्रग, वैक्सीन या बायोडिग्रेडेशन, तमाम के तमाम साइंस में ये यूज हो सकता है। और फर्दर मोर जैसे स्ट्रक्चर हमारे पास बन जाएगा तो हम उस नैनो पार्टिकल्स की जो स्ट्रक्चर की होगी उसकी जो हम क्या करेंगे, उसकी प्रॉपर्टीज चेक करेंगे, जिससे गाउसियन टूल के थ्रू हम इसको जो है आपसे इन डिटेल और इन डेप्थ जाके इसकी फिजियो केमिकल प्रॉपर्टी, उसकी स्टेबिलिटीज, ये सारी सारी चीजें यहाँ पे चेक करेंगे। कब चेक करेंगे? जब वो नैनो पार्टिकल बन चुका होगा थर्ड लेवल पे। और फोर्थ स्टेप की बात करें तो हम उसके टॉक्सिसिटी एनालिसिस करेंगे उस नैनो पार्टिकल के स्ट्रक्चर्स की, टॉक्स थ्री टूल हम इसमें यूज करेंगे। और फिफ्थ स्टेप में हम जाएं तो हम इसकी देखेंगे मॉलिक्यूलर docking. docking के लिए आपने बहुत से टूल पहले यूज किए होंगे, मैंने बहुत से लेक्चर्स पे दिए हैं, चाहे वो वीना की बात करें, चाहे क्लस्प्रो की बात करें, चाहे पायरेक्स की बात करें, चाहे पैच डॉक की बात करें, लेकिन इसके लिए जो एक खास स्पेसिफिक docking यूज होती है उसका नाम है डिफ डॉक, जो कि स्पेसिफिकली यूज होती है किसके लिए, नैनो पार्टिकल्स के लिए। लेकिन आप दूसरी चीजों से भी कर सकते हैं, इसमें इस दोनों के जरिए जो हम docking इसकी परफॉर्म कर सकते हैं। सिक्स लेवल पे जो docking के रिजल्ट्स हैं उनको हम विजुअलाइज करेंगे डिस्कवरी स्टूडियो के जरिए। आप आईमोल से भी कर सकते हैं, लेकिन डिस्कवरी स्टूडियो जो है वो इसके लिए ज्यादा फिजिबल है, ज्यादा सूटेबल है, तो उसके जरिए हम इसकी जो है विजुअलाइज करेंगे डॉट कॉम्प्लेक्स की। और last but not the least अपने सातवें लेक्चर में हम आपको बताएंगे कि आपने किस तरीके से इसकी मॉलिक्यूलर डायनामिक simulations करनी है। तो इसके लिए जो हमारे पास बहुत से टूल अवेलेबल हैं, लेकिन हम इसलिए रिकमेंड करते हैं आपको एम्बर। तो ये सातवां लेक्चर हमारा इस पे होगा। तो ये ओवरऑल एक मुकम्मल स्कीम ऑफ स्टडी ओवरव्यू है नैनो पार्टिकल की research की। आइए देखते हैं, ओवरव्यू करते हैं। लेक्चर तो हम बाद में रिकॉर्ड करेंगे, just for your overview, for your for your knowledge जो हम आपको बता दें कि हमारे पास फर्स्ट टाइम में क्या कुछ होगा इन डिटेल जाके। तो यहां देखिए मैंने आपको बताया था फर्स्ट टाइम हमारा दो चीजों में मुश्तमिल होगा, in vitro and in silico data. अगर आपका डाटा का सोर्स जो है वो लैब है, इन विट्रो है, तो फिर हमें जो है एफ टी आर एनालिसिस करने होंगे, जैसे ऊपर मेंशन है F T R analyse data specification, क्योंकि वहां से हम फंक्शनल ग्रुप्स की आइडेंटिफिकेशन करेंगे, उसकी सरफेस केमिस्ट्री और कोटिंग चेक करेंगे, नैनो पार्टिकल की कैरेक्टराइजेशन करेंगे और नैनो पार्टिकल की स्टेबिलिटी और या उसकी असेसमेंट चेक करेंगे डिफरेंट किस्म के टूल्स के जरिए। in-silico डाटा कलेक्शन के लिए हम जाएंगे ncbi के डाटाबेस के ऊपर, उसका लिंक यहाँ पे आपके सामने अवेलेबल है। जब हम इसके ऊपर लेक्चर रिकॉर्ड करेंगे तो हम आपको कंप्लीट जो है उसके तमाम के तमाम ओवरव्यू और डाटा को कलेक्शन की जितने भी स्टेप्स है वो बताएंगे, जिसमें हम नैनो पार्टिकल की कंपोजिशन और इसका जो है डाटा का साइज देखेंगे, फिर इसकी सरफेस प्रॉपर्टीज और फंक्शनलाइजेशन देखेंगे, इसके टॉक्सिसिटी एनालिसिस करेंगे, बायो एक्टिविटी डाटा देखेंगे, इसका एनवायरमेंटल इंटरेक्शन करेंगे और इसकी स्टेबिलिटी का डाटा भी चेक करेंगे। जी जब हम स्टेप टू की बात करें जिसमें हम लेक्चर नंबर टू रिकॉर्ड करेंगे तो वहां पे हम देखेंगे किसकी नैनो पार्टिकल का जो design है इसकी ऑप्टिमाइजेशन की, ये जो हम किससे करेंगे, एवोगैड्रो टूल के जरिए। बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है इस पूरी सीरीज का, जिसमें हमारे पास जो है जो हमारा नैनो पार्टिकल होगा जो कि वेट लैब से आएगा या in-silico यानी कि डेटाबेस से आएगा उसके स्ट्रक्चर को हमने क्या करना होगा, ड्रॉ करना होगा, स्ट्रक्चर उसका कंस्ट्रक्ट करना होगा according to their functional groups. ठीक है, यहाँ पे लिंक अवेलेबल है एवोगैड्रो टूल का, डिटेल और डेप्थ में हम इस जब लेक्चर की इस सीरीज के अंदर इस लेक्चर को हम डिटेल से आपसे शेयर करेंगे तब हम आपको बताएंगे। एक ऑफलाइन टूल है, यूजर फ्रेंडली टूल है, ठीक है, और इंटीग्रेशन विद एक्सटर्नल जो है कंप्यूटेशन टूल के साथ लिंक है। ये हम अपने डाटा को कस्टमाइज कर सकते हैं, स्केलेबल कर सकते हैं by the use of Avogadro, और इससे हम अपना मॉलिक्यूल जो है नैनो पार्टिकल का उसका स्ट्रक्चर जो है कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं जो फर्दर आगे यूज होगा डिफरेंट किस्म के एनालिसिस के लिए। और अगर हम अगर मूव करें स्टेप नंबर थ्री के ऊपर तो वहां पे हम जाके जो हमारा नैनो पार्टिकल का स्ट्रक्चर आएगा उसका हम गाशियन टूल के जरिए जो है उसके स्ट्रक्चर की जो प्रॉपर्टीज हैं उनको हम विजुअलाइज करेंगे। ये भी एक ऑफलाइन टूल है, यूजर फ्रेंडली है, हाई परफॉर्मेंस Simulation और स्केलेबिलिटी पे वर्क करता है, एक्सटेंसिव डॉक्यूमेंटेशन और सपोर्ट फॉर research में इसकी हेल्प होती है। यानी कि गाशियन से हम जाके हम देखेंगे हमारा नैनो पार्टिकल का स्ट्रक्चर आया है, उस स्ट्रक्चर की जो करेक्टराइजेशन है, उसकी जो स्पेसिफिकेशन है, उसकी जो प्रॉपर्टीज है वो क्या है, वो इस काबिल है कि उसको हम फर्दर जो as a ligand, as a drug, as a vaccine use कर सकें। इसके बाद हम मूव करेंगे स्टेप नंबर फोर पे, जहां पे हम इसके जो नैनो पार्टिकल का स्ट्रक्चर हमने ड्रॉ किया हुआ होगा उसके टॉक्सिसिटी एनालिसिस देखेंगे, और इसके लिए हम टूल यूज करेंगे, इसका नाम है टॉक्स ट्री। ये उसका लिंक यहाँ पे अवेलेबल है। इससे हम प्रेडिक्ट करेंगे, इसकी टॉक्सिसिटी की असेसमेंट देखेंगे, और उसके बाद हम इंटीग्रेशन करेंगे other toxic tool prediction tool के साथ। ये इजी टू यूज और इंटरफेस जो है इसकी बहुत ही जो है वो फ्रेंडली है, और support for different nano materials and chemical structures. आगे मूव करेंगे हम इसकी इंटरेक्शंस की तरफ, और इंटरेक्शन के लिए हम जो टूल यूज करेंगे वो हमने ऑलरेडी आपको बताया होगा डिफ डॉक, उसका लिंक यहाँ पे आपके सामने अवेलेबल है। इससे हम अपनी जो है जो नैनो पार्टिकल आएगा इसके किसी भी जो भी नैनो पार्टिकल जिस भी स्टडी पीछे design है हमारे पास, चाहे वो एनवायरनमेंट से रिलेटेड है, चाहे वो हेल्थ से रिलेटेड है, चाहे वो डिजीज से रिलेटेड है, तो उसके साथ जो भी रिसेप्टर्स होंगे उसके साथ उसकी docking करेंगे हम। ठीक है, ये एक एफिशिएंट टूल है docking के लिए, तो स्पेसिफिकली यूज होता है नैनो पार्टिकल्स की docking के लिए। हाई थ्रूपुट स्क्रीनिंग है, इसकी हाई स्पीड है, ऑनलाइन है, यूजर फ्रेंडली है, और उसके बाद इसकी इंटरफेस जो है वो बहुत ही एडवांस्ड कस्टमाइज है। तो इससे अच्छा टूल कौन सा हो सकता है किसी भी नैनो पार्टिकल की docking के लिए। आगे आप मूव करेंगे, docking जब हमने कर ली उसकी एनर्जीज हमारे पास आ जाएंगी, उसको हमने विजुअलाइज भी तो करना होगा। तो विजुअलाइज के लिए हम आएंगे डिस्कवरी स्टूडियो पे, और आप वेल अवेयर है, मैंने ऑलरेडी इसके ऊपर लेक्चर शेयर किया हुआ है। आप पाइमोल भी यूज कर सकते हैं, लेकिन डिस्कवरी स्टूडियो जरा कंप्रीहेंसिव है। क्यों? ये ना सिर्फ हमें थ्री डी विजुअलाइजेशन देता है डॉक कॉम्प्लेक्स, बल्कि high quality rendering and detailed representation देता है, और इंटरेक्टिव एनालिसिस जो है उसकी भी डिटेल हमें प्रोवाइड करता है। Colour coded visuals feedback for binding interaction भी हमें मिलती हैं, यानी कि हमारे हमें जो लिगेंड और रिसेप्टर का, यानी कि हमारे नैनो पार्टिकल का उसका जो रिसेप्टर होगा उसकी टू डी इमेज भी देगा, उसका थ्री डी इमेज भी देगा, और फिर जो रेजिड्यूज होंगे उनकी इंटरेक्शन के जो पॉइंट्स है वो भी देगा, उसकी बॉन्ड लेंथ भी वहां पे शो करेगा, बॉन्ड एंगल्स भी शो करेगा वहां पे। तो यानी कि कंप्रीहेंसिव वे में जाकर डिस्कवरी स्टूडियो हमें इस पे हेल्प आउट करेगा। जब आपने docking कर ली, उसको विजुअलाइज भी कर दिया, फिर लास्ट चीज हमारे पास क्या रहेगी उसकी है वो मॉलिक्यूलर डायनामिक simulations, और इसके लिए हम जो टूल यूज करेंगे होगा एम्बर।
यानी कि इसमें हम ग्रोमैक्स भी कर सकते हैं, दोनों ऑप्शंस अवेलेबल हैं, आई बोर्ड भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे रिकमेंड हम करें एम्बर, ठीक है। एम्बर का यहाँ पे लिंक आपके सामने अवेलेबल है, क्योंकि ये high performance molecular dynamic simulation करके देगा, ये parallel and multi core processing of scalability करके देगा, कंप्रीहेंसिव फोर्स फील्ड्स भी अवेलेबल हैं जो कि नैनो पार्टिकल की simulations के लिए हमें सपोर्ट करेगी, और यूजर फ्रेंडली है with advance visualization analysis tool. और ये नहीं कि हम अपने पास जो नैनो पार्टिकल बेस उसके रिसेप्टर के साथ उसका कॉम्प्लेक्स होगा, उसकी स्टेबिलिटी को ईच एंड एवरी जो उसके स्टेप्स है, तमाम ग्राफ जो है हम एम्बर के थ्रू उसको जान सकते हैं। अब ये टोटल हमारे पास कितने हैं, सेवन लेक्चर आपके सामने हैं, और इस सीरीज के अंदर जितने भी सेवन लेक्चर्स हैं इनके ऊपर हम वन बाय वन जो है लेक्चर आपसे शेयर करेंगे। ये यहाँ पे इसका ओवरव्यू जैसे आपके सामने अवेलेबल है, और आप इस सीरीज के साथ जुड़े रहिएगा। अगर आपने आने वाले दस सालों की research के ऊपर अपनी ग्रिप मजबूत करनी है तो आपको Nano-Informatics जैसी स्किल जरूर सीखनी चाहिए। आइए और Nano-Informatics हमारे साथ सीखिए।